नमस्कार दोस्तों मैं डॉक्टर सुधान्शु बढ़ानिया आप सभी का स्वागत करता हूँ अपने इस यूट्यूब चैनल पर जहां आप पाएंगे अपनी सेहत से जुड़ी तमाम जानकारियां तो चलिए आज का टॉपिक शुरू करते हैं दोस्तों बीते दो सालों में कोरोना वाइरस ने जो तबाही मचाई थी उससे अभी थोड़ा ही समय हुआ लोगों ने राहत की सांसे लेना शुरू किया ही था और उनकी जीवन की गाड़ी पट्री पर आने ही लगी थी कि अचानक से कोरोना वाइरस के एक नए वेरियंट ओम माहौल पैदा हो गया है इस वीडियो में मैं ये समझाने की कोशिश करूँगा कि कोरोना वाइरस का ये नया वेरियंट पुराने डेल्टा वेरियंट से किस तरह से अलग है साथ ही साथ ये भी जानेंगे कि इसका इनफेक्टिविटी रेट क्या है यानि कि एक इंसान से द ओमिक्रोन वेरियंट से पीडित मरीज में देखने को मिल रहे हैं। 20 से 25 लोगों को बिमार करने की ताकत रखता है। ये आंकड़ा ही आपने आप में बताने के लिए काफी है कि ओमिक्रोन वेरियंट का इनफेक्टिविटी रेट पुराने डेल्टा वेरियंट से काफी तेज है और ये एक इंसान से दूसरे इंसान में बहुत तेजी से फैल सकता है। इतना हाई इनफेक्टिविटी रेट होने के बावजूद भी सबसे बड़ी राहत की बात ये है कि ओमिक्रोन वेरियंट से पीडित मरीजों में जो सिम्टम्स देखने को मिल रहे हैं वो सिम्टम्स बहुत ही मामूली और हलके हैं। यानि की ये साफ जाहिर है कि ओमिक्रोन वेरियंट पिछले डेल्टा वेरियंट से कम जानलेवा और कम घातक है। इसके अलावा ये भी देखने में आ रहा है कि Omicron variant से पीडित मरीजों का recovery rate बहुत ही ज्यादा है और ज्यादातर मरीज बिना hospitalization के घर पर ही ठीक हो जाते हैं। अगर Omicron से पीडित मरीज के लक्षणों की बात करें तो ऐसा देखने में आ रहा है कि Omicron से पीडित मरीज को बहुत ही ज्यादा थकान महसूस होती है। भी रहती है और उसको मामूली बुखार भी आ सकता है। सबसे बड़ी राहत की बात ये है कि Omicron variant से पीडित मरीज का oxygen level बिल्कुल नॉर्मल रहता है और उसे किसी भी तरह की oxygen therapy की ज़रत नहीं पड़ती। ज्यादा तर मरीजों में ये देखा गया है कि ये सारे symptoms बहुत ही मामूली हैं और साधरन treatment से लगभग 3-4 दिनों में ही मरीज बिल्कुल नॉर्मल हो जाता है। तो Omicron variant पर हुई अभी तक की research के हिसाब से ये कहा जा सकता है कि Omicron variant से डरने की नहीं बलकि सतर्क रहने की जरूत है। मेरी आप सबसे request है कि जितना संभव हो सके भीड भाडवारी जगाओं पर जाने से बचें, COVID protocols का पूरी इमानदारी से पालन करें और वो लोग जिन्होंने अभी तक vaccine नहीं लगवाई है, उनसे मेरी हाथ जोड कर request है कि अपना vaccination जितना जल्दी संभव हो सके पूरा करें। इश्वर से आपकी अच्छी सेहत की कामना करते हुए इस वीडियो को समाप्त करता हूँ। Thank you so much!